Hello and welcome guys, कैसे हो आप? सब उम्मीद करते हैं काफ़ी अच्छे होंगे। M C A T twenty super series का ये नाइन्थ मैच कवर करें जो southern hitters versus central seamers के बीच में इस टी ट्वेंटीज़ का एक और जैकपॉट मुकाबला जो आपको इन्वेस्टमेंट पर्पल से मैच काफ़ी अच्छा रहेगा। हमने इसे दोनों ही टीमों की ओर से दोस्तों काफ़ी सारे रिसर्च एंड एनालिसिस करने पर इस मैच में भी यहाँ से आप सभी को एज अ ट्रम्पलेस देखने को मिलेंगे जो स्मॉलिस के साथ साथ मिनी जीएल और ग्रैंड लीग्स भी विन करा कर देंगे। और साथ ही जानेंगे किस प्लेयर को हमें यहाँ से स्मॉलेस्ट टीम्स में पिक करके चलना, किस प्लेयर को यहाँ से हमें ग्रैंड लीग्स के टीम्स में ट्राई करना। विद जो भी हमारे कैप्टन एंड वाइस कप्तान के इंपॉर्टेंट एंड डिफॉल्ट ऑप्शंस रहेंगे इनके बारे में भी डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। और इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए उतना ही इंपॉर्टेंट रहेगा जितना कि इस मुकाबले को विन करना। तो ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसी वीडियो में मिलेंगे, तो एंड तक देखिएगा दोस्तों। सबसे पहले देखो, जो लोग भी अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो फिर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन वगैरह आप सभी को मिलते रहेंगे। और वैसे भी आप सभी लोगों का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो काफ़ी अच्छा लगता है। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। फिलहाल दोस्तों अभी हम चलते हैं और प्ले प्रिडिक्शन के बारे में डिटेल्स में कवर कर लेते हैं। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है FANTASY CRIC FAN के टेलीग्राम से जुड़ो, जो भी हमारी ग्रैंड लीग एंड स्मॉलेस्ट की फाइनल टीम्स होंगी अपडेट्स आपको इनकी टेलीग्राम पे ही देते हैं, जहाँ पर दस हज़ार से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर्स जुड़े हुए हैं। तो चैनल से जुड़ जाओ और मैच के टाइम से लास्ट के मिनटों तक एक्टिव रहना ताकि जो भी हमारी ग्रैंड लीग एंड स्मॉलेस्ट की फाइनल टीम्स होंगे इसकी नोटिफिकेशन आप सभी को मिलेंगे, या फिर जो भी इनकी officially playing eleven batting order में अपडेट्स होते हैं। तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जो लोग भी अभी तक नहीं जुड़े जल्दी से जुड़ जाओ। तो सर्च नहीं करना, हमारे नाम से बहुत सारे स्कैम चल रहा है, पैटिंग के नाम पे लोगों के साथ स्कैम कर रहे हैं, पर जानवर एक मेरी फ्री टीम होती है जिसका लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, जुड़ जाओ और एक्टिव रहो। बाकी दोस्तों बात करेंगे सबसे पहले इनकी प्ले स्टेटस के बारे में। तो ये M C T twenty super series का नाइन्थ मैच है जो साढ़े सात बजे करीब में U K M varsity cricket oval same ground पर मैच खेला जाएगा, जो एवरेज स्कोर 140 से 160 के आसपास में आपको स्कोर बनते हुए दिखेंगे। बाकी जो पिच एक तरह से बैलेंसड नजर आएंगे, थोड़ी सी स्पिन बॉलिंग इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ें रिसेंट के मैचों में भी ऑलरेडी हम देख चुके हैं। और अभी तक आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो और हमारे टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्दी से जुड़ जाओ और आपको सर्च नहीं करना, ये चीज़ें दोस्तों ध्यान रखना है। इनके अलावा सबसे पहले अगर हम बात करेंगे जो एस ओ एच की टीम है इनकी possible playing eleven batting order के बारे में, तो देखो इनकी टीम ने रिसेंट के चार मुकाबले में तीन विन किए, एक मुकाबले अपने लॉस करके आ रहे। वैसे भी स्ट्रॉन्ग टीम अगर इस मैच को जीतना भी चाहिए तो साउथर्न हिटर्स की टीम ही विन करेंगे, ये चीज़ें दोस्तों ध्यान रख के चलना। इनके अलावा देखो सबसे पहले इनकी टीम की ओर से सैयद अजीज जो ओपनिंग बैटिंग कराते हुए दिखेंगे, ये टीम के कैप्टनसी भी कर रहे हैं प्लस विकेट कीपिंग से भी पॉइंट्स करके देंगे। रिसेंट के मुकाबले में आउट आउटस्टैंडिंग फॉर्म।
जो कि चौवालीस पंद्रह नौ इस इससे पहले तिरसठ का इनका स्कोर था। हालांकि जो एक सौ बहत्तर मुकाबले में अड़तालीस सौ दो रन, चौंतीस का एवरेज, एक सौ तीन विकेटें। और ये जो बॉलिंग है इनका पार्ट टाइम है, और अभी इस, इस सीरीज के अंदर पूरी सीजन बॉलिंग इन्होंने कराया नहीं, पर जो बैटिंग से ऑप्शन से आपको 14 या फिर 13 प्लस स्कोर हर एक मैच में करके दे रहे हैं, तो आप एज ए प्लेयर इनको अपने टीम्स में ज़रूर से रखें। इनके अलावा जो विजय उनी है ये हमारे स्मॉल लीग्स के कैप्टन है, वाइस कप्तान के इंपॉर्टेंट ऑप्शन से रहेंगे। अगर आप जी एल भी खेल रहे हो तो पाँच से छः टीमों में ट्राई करना, जो कि ये ऑफ ब्रेकर बॉलिंग कराते हैं। एक सौ उनसठ मुकाबले खेल चुके हैं, छः सौ तिहत्तर रन, बारह का एवरेज, यहाँ पे एक सौ उनहत्तर विकेटें इनका रहा था। रिसेंट के फर्स्ट मुकाबला में इनको दस रन का स्कोर, तीन विकेटें से पहले दो विकेटें, बारह का स्कोर, दो विकेटें, लास्ट के मैचों में भी चौंतीस का स्कोर, दो विकेटें। तो वैसे भी इंपॉर्टेंट है आप सभी को स्मॉल लीग्स के साथ साथ ग्रैंड लीग्स के भी टीम्स में कैप्टन वगैरह करके जाना। बाकी यहाँ पे जो हसन अहमद नजर आएंगे, ये लेफ्ट हैंडर बैट्समैन, सोलह मुकाबले में एक सौ सतासी रन, अट्ठारह का एवरेज, जहाँ पे नौ विकेटें थे। रिसेंट के मुकाबले में उन्नीस आठ, इससे पहले भी दस रन, उसके बाद तीन और जो इनकी बॉलिंग है वो पार्ट टाइम कर रहे हैं। पर इसके अंदर खेले के मुकाबले कुछ खास अच्छा इनके पास रोल रहा नहीं, ड्रॉप करना बेहतर रहेगा। इमाद खान और इनका भी रिसेंट फॉर्म देखोगे तो डक पर आउट, फिफ्टीन प्लस स्कोर, तेरह और पाँच का स्कोर है। और जो इनके पास टी ट्वेंटी करियर स्टार्ट सिर्फ तेरह का ही एवरेज नजर आएंगे। तो इन दोनों ही ऑप्शंस एज ए ग्रैंड लीग्स के ज़्यादातर ये सेफ रहेंगे, तो स्मॉल लीग्स के हम सजेशन नहीं देंगे। अरसलान सबीर को आप टीम्स में रख सकते हो, left hander batsman off breaker bowling है, अठारह मैचों में एक सौ अट्ठासी रन, चौदह का एवरेज, जहाँ पे सत्रह विकेटें थे। अब रिसेंट के फॉर्म देखोगे तो ये बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही डालें, जो कि हमारी ये ग्रैंड लीग्स के टीम्स के लिए कैप्टन और वाइस कप्तान के इंपॉर्टेंट है, जो कि हम इन्हें पाँच से छः टीमों में करके चलेंगे। ये दोस्तों और ग्रैंड लीग्स और मिनी जीएल दोनों में ट्राई करना है, क्योंकि अब इनका फर्स्ट मुकाबला चौबीस का स्कोर, तीन विकेटें, दो विकेटें, इस तरह से उनतालीस का स्कोर, दो विकेटें रहा, तो एक आउटस्टैंडिंग फॉर्म ज़रूर से टीम्स में रखें। इनके अलावा यहाँ पर आरिफ नजर आएंगे, ना तो बैटिंग ना तो बॉलिंग, और रिसेंट के मुकाबले में छः से पहले छब्बीस का स्कोर था, थोड़ी सी डिफॉल्ट है वो तो ग्रैंड लीग्स के टीम्स में रखना, बाकी स्मॉल लीग्स में हम इनको नहीं सजेशन देंगे। इनके अलावा सदाम भी दोस्तों लास्ट के मुकाबले विकेटलेस गए थे, जहाँ पे तीन ओवर अपने कम्प्लीटली ओवर डाले कि स्टार्टिंग से ओवर कराते हुए दिखेंगे। चौवन मुकाबले में सात सौ अड़तालीस रन, सत्रह का एवरेज और चौवालीस विकेट इनका रहा। वैसे भी रिसेंट फॉर्म डक कुछ खास अच्छा इनको विकेट्स मिला नहीं, अब ये विकेटलेस गए थे तो अभी इनको इग्नोर करेंगे, जो टीम के मेन बॉलिंग है उनको कोशिश करेंगे लेकर चलने के। तो आपके पास रहीम खान मलिक नजर आएंगे। देखो रिसेंट के मुकाबले एक आउटस्टैंडिंग फॉर्म, पचपन मैचों में अड़तालीस विकेटें मिले, फर्स्ट मुकाबला फ्लॉप थे, पर उसके बाद दो विकेटें, दो विकेटें, वन विकेटें, तो ये हमारे लिए एक सेफ बॉलिंग स्मॉल की रहेंगे। इनके अलावा जो किशन कुमार नजर आएंगे, राइट मीडियम में भी बॉलिंग है, पर वही है कि इनकी ओवर्स कट रहे तो रखने से कुछ खास प्रॉफिट वगैरह नहीं है। रिजवान हैदर के साथ जाएंगे, जो ये लेफ्ट मीडियम बॉलिंग करा रहे हैं। सत्तर मैचों में इनको बयासी विकेटें मिले, फर्स्ट मुकाबला वन विकेटें, दो विकेटें, दो विकेटें, इस तरह से बॉलिंग से एक आउटस्टैंडिंग फॉर्म तो हैदर को टीम्स में रखना चाहिए। और आप इन्हें मिनी जीएल के किसी किसी टीम्स में कैप्टन भी कर सकते हो, और इनके जो भी बेंच ऑप्शन से प्लेयर खेलेंगे इन सारे अपडेट्स आपको टेलीग्राम्स पे देंगे, और टेलीग्राम का लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में है, जो लोग भी नहीं जुड़े तो हमारे टेलीग्राम से ज़रूर से जुड़ जाना। अब जो यहाँ पर सी एस के टीमें खेले गए रिसेंट के चार मुकाबले में एक ही विन कर पाई हैं, तीन मुकाबले अपने इन्होंने लॉस किया। अब देखो इनकी टीम की ओर से मोहम्मद गुलरेज नजर आएंगे, ये ओपनिंग बैटिंग करवाते हैं इस टीम की ओर से, जिसमें ये बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही करके देंगे। हालांकि दोस्तों इन्होंने अभी तक रिसेंट के एक ही मुकाबले सीरीज के अंदर खेला, इन्होंने बयालीस मुकाबले टोटल आठ सौ तिरासी रन, चौबीस के एवरेज और अठारह विकेटें थे, जिसमें ये आपको बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही करके देंगे। तो ये ओपनिंग आ रहे हैं, आपको एज अ प्लेयर अपनी टीम्स में रखना चाहिए। इनके अलावा जो यहाँ पर मोहम्मद हाजिंग नजर आएंगे ना, ये right hander batsman off spin bowling है, छाछठ मुकाबले सात सौ छः रन, सोलह का एवरेज और आठ विकेटें, जिसमें ना तो बैटिंग ना तो बॉलिंग। और रिसेंट के फॉर्म देखो तो फर्स्ट मुकाबला बाईस का स्कोर था, सामने वाली टीम वैसे भी स्ट्रॉन्ग है तो इनका कुछ खास रोल अच्छा दिखेगा नहीं, तो अभी आप यहाँ से इनको इग्नोर करके ही जाओ। बाकी अगर आपको ट्राई करना हो तो आप इनके प्लेस पे हसन महमूद के मसूद के साथ जाओ, जो कि left left hander batsman right medium bowling है, एक सौ इक्कीस मुकाबले खेल चुके हैं, दो सौ सत्ताईस रन, बीस का औसत, पाँच विकेट। एक्सपीरियंस वाइज ठीक ठाक बैटिंग ऑप्शन है। फर्स्ट मुकाबला वन विकेट, उसके बाद ये विकेटलेस गए। वही चीज़ें हैं कि ये बॉलिंग और बैटिंग दोनों डालेंगे और लास्ट के मुकाबले में चौहत्तर का स्कोर वन विकेट भी रहा था, तो ये इनसे बेहतर रहेंगे, आप इनके साथ जाओ। इनके अलावा जो हाफिज़ है दोस्तों, राइट हैंडर बैट्समैन टीम के कैप्टनसी कर, स्टार्टिंग तीन मुकाबले फ्लॉप थे, लास्ट के मैचों में सिर्फ वन विकेट है, जहाँ भी है ना तो बैटिंग ना तो बॉलिंग कुछ खास अच्छा इनके लिए मैच रहा नहीं, तो ड्रॉप करना सेफ रहेगा। बाकी इनके अलावा रकीब भी हमारे ग्रैंडिस के ही सेफ है। अब ये जो आपको मिडिल ऑर्डर बैटिंग दिख रहा है ना, असलम का भी देखोगे तो रिसेंट के मुकाबले में बीस, इक्यासी, सोलह इस तरह से बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे, तो ऐसे ऑप्शंस को आपको जीएल के किसी किसी टीम्स में ही सजेशन देंगे रखने का। अब यहाँ पर जो प्रशांत है देखो इन्होंने चौदह मुकाबले में पच्चीस विकेटें निकाले, रिसेंट के मैचों में वन विकेट, वो भी चार ओवर के इनका बॉलिंग था। इनके अलावा जो नसीर अहमद है दो विकेटें चार ओवर के बॉलिंग, ये भी राइट मीडियम बॉलिंग है। तो अगर आप चाहो तो दोनों में से किसी एक के साथ जाओ, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, या फिर फर्स्ट टीम में टीम बॉलिंग डालेंगे तो नसीर के साथ चलेंगे। और बॉलिंग थोड़ी सी डेथ में आती है तो आपको अच्छे खासे विकेट्स निकाल कर दे सकते हैं। इनके अलावा जो यहाँ पर Shakir left arm orthodox bowling, recent के मैचों में दो विकेटें था, इससे पहले वन विकेटें वन विकेटें, तो काफ़ी बढ़िया टच में चले। और इनके अलावा जो यहाँ पर अकीब जावेद राइट मीडियम बॉलिंग दोस्तों ग्यारह मैचों में तेरह विकेटें, रिसेंट फॉर्म दो विकेटें दो विकेटें का आउटस्टैंडिंग फॉर्म, ये दोनों ही हमारे लिए टीम के मेन बॉलिंग रहेंगे जो एज अ प्लेयर अपनी टीम्स में रख सकते हो। और इनके सिवा जो भी इनके बेंच ऑप्शन से प्लेयर खेलेंगे ना, यहाँ से सारे अपडेट्स आपको टेलीग्राम्स पे देंगे। तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जो लोग भी नहीं जुड़े जल्दी से जुड़े। अभी दोस्तों चलते अपनी फैंटेसी टीम्स की बात करते हैं। तो गाइस अभी देखो मेरे पास टाइमिंग दो घंटे से कम का है, थोड़ी सी शॉर्ट प्रीव्यू करेंगे। सेम टीम के साथ इन्वेस्टमेंट है, छः और पाँच का कॉम्बिनेशन सेम टीम के साथ इन्वेस्टमेंट। फाइनल टीम के लिए हमारे टेलीग्राम के साथ जुड़ जाना। विजय उन्हीं हम कैप्टन करेंगे, वाइस कप्तान अरसलान शबीर के साथ जाएंगे, सेम टीम के साथ इन्वेस्टमेंट करें। टीम प्रीव्यूज आप देख सकते हो। और फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जुड़ना जरूर, क्योंकि जो भी हमारी ग्राइंडिंग एंड स्मॉल की टीम्स होंगी अपडेट्स आपको टेलीग्राम्स पे ही देंगे। बाकी अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट मैचेस के साथ।